नमस्कार दर्शक मित्रों, जय गौ माता। karuna talks में आपका स्वागत है। मित्रों, हर एक व्यक्ति की खुद की एक जिम्मेदारी होती है कि अबोल जीवों की रक्षा करे, मगर अभी क्या हो रहा है कि हम पूरी सृष्टि पर हमारा ही हक समझ रहे हैं। ईश्वर ने हमारी रचना, हमारे शरीर की बायोलॉजिकल हमारे जो रचना हुई है वो शाकाहार ले रहा है, तो हम क्यों किसी और का जान ले सिर्फ पेट भरने के लिए। तो इस पूरा विषय हमारे पास अभी प्रकाश जी रखेंगे। तो मैं विनती करूंगा प्रकाश जी से कि यह बात जो पूरी बताई गई है, क्यों सब लोग इकट्ठे होने वाले हैं और क्या रजूआत करने वाले हैं गवर्नमेंट से, वो पूरी रजूआत को पहले दर्शक मित्रों के साथ शेयर करें। जी प्रकाश जी।
सभी को नमस्कार। अभी अभी 7/11/2023 को महाराष्ट्र शासन ने एक जीआर निकाला है, जिसमें पहली से आठवीं तक के बच्चों के लिए हफ्ते में एक दिन केली या अंडे देंगे। वैसे ही वसति गृहों में जहां बच्चे रहते हैं उनके लिए मांस भी देने का उनका जीआर निकला है। यह एक बहुत निंदनीय घृणित कार्य है। स्कूल यानी विद्यालय और विद्यालय यानी एक बच्चों का जीवन निर्माण करने की संस्था, और वैसे ही सरस्वती माता का मंदिर है, जिस मंदिर में हम बच्चों को जीवन बनाते हैं, उस बच्चों का जीवन बचपन से ही अगर मांसाहार करवा दोगे या अंडा, अंडे में भी जीव होता है, अंडे में भी पंचेंद्रिय जीव होता है, उनकी भी अगर अंडे से हत्या होती है, अंडे खाने से, तो उससे भी मानव की बुद्धि भ्रष्ट होती है। जैसा खाए अन्न वैसा होए मन। इस हिसाब से अंडा भी शाकाहारी समाज में वर्जित है। हम चाहते हैं अंडे में प्रोटीन खाली 13.5% ही है, बाकी कर धान्य है, दूसरे धान्य है, ड्राई फ्रूट है, बाकी सभी चीज़ों में प्रोटीन बहुत ज़्यादा है। अभी अभी कुछ डॉक्टरों से भी चर्चा हुई, कुछ डॉक्टरों ने भी बताया कि लगभग ये अंडों से तो कम से कम 22 प्रकार की बीमारियां होती है। अस्थमा का भी बीमारी होती है, दमा होता है, कई प्रकार की बीमारियां इस अंडे के सेवन से होती है। हम चाहते हैं कि यह जो निर्णय हुआ है, शासन ने लिया है, हमने जैसे हमें मालूम पड़ा, हमने हिंगोली में 23 तारीख को मालूम पड़ा, 23 को मीटिंग लिया, सर्वधर्मीय सर्वपक्षीय सभी समाज के लोगों को बुलाकर एक मीटिंग लिया त्वरित, और 24 तारीख को भव्य मोर्चा का आयोजन हिंगोली में हुआ।
जब तक ये चालू नहीं हुआ था। लेकिन हमने मोर्चा निकालने के बाद 1 तारीख को सरकार ने आदेश निकालकर सभी स्कूलों में वाटअप करने का आदेश निकाल दिया और वो वाटअप भी होना कई जगह पे चालू हो चुका है। कई जगहों पे महाराष्ट्र में एक वारकरी संप्रदाय है जो प्रभु विट्ठल को मानते हैं, पांडुरंग को मानते हैं, वे भी इस आंदोलन में उतर चुके हैं। उन्होंने भी इस आंदोलन को अति तीव्र करने का शासन को भी आह्वान किया है, ये त्वरित निर्णय पीछे लो, लेकिन अभी तक शासन ने यह निर्णय पीछे नहीं लिया है। यह दुख भरी घटना है। अभी भी हम सभी लोगों को आज हिंगोली जिले में दिनांक 5 तारीख को हम सभी हिंगोली वासी और आजू बाजू के सभी लोग एक भव्य मुख्य मोर्चा का आयोजन किया है। अभी इसमें भी हम कई संत महात्मा भी पधारने वाले हैं, सभी पक्ष के लोग भी आने वाले हैं और हम इसका तीव्रता से विरोध कर कर यह निर्णय वापस लेने के लिए सरकार को विनती भी कर रहे हैं, बाध्य भी करेंगे। यह हमारा आंदोलन जब तक ये निर्णय वापस नहीं होगा, हमारा ये आंदोलन चलता रहेगा। और प्रभु से यही प्रार्थना करते हैं कि प्रभु सभी राज्यकर्ताओं को, सभी राजनेताओं को ये विनती करते हैं कि ऐसे निर्णय ना ले। हमारे यहाँ पर महाराष्ट्र के माजी गृह मंत्री जो स्वर्गीय RR Patil साहब थे, उन्होंने भी अच्छे अच्छे निर्णय लिए थे। उन्होंने जो सार्वजनिक जगह पर मांसाहार नहीं होगा ऐसा अच्छा निर्णय भी उन्होंने लिया था। उनकी हम बहुत बहुत अनुमोदना करते हैं। ऐसे ही निर्णय सभी राज्यकर्ताओं ले, सब समाज की संस्कृति सुधारे, समाज में अच्छा वातावरण तैयार हो, ऐसी ही हमारी उनको विनती है।
यह विनती करनी भी बहुत जरूरी है और यह हो जाए वो भी बहुत जरूरी है। मगर कहीं भी अगर हम ऐसी बात रखते हैं तो ऐसा बोलते हैं कि भाई इसमें प्रोटीन है, यह स्वास्थ्य के लिए अच्छा है, तो क्या हमारे पास कोई साइंटिफिक डेटा ऐसा है कि हम उसको बता सके कि भाई नहीं ये इतना प्रोटीन में है, इससे ज्यादा अच्छा इतना प्रोटीन है? क्योंकि अभी एक पूरा षड्यंत्र बोल सकते हैं कि गूगल, चैट जीपीटी, उसमें कहीं भी ऐसा नहीं आता है कि एग है वो नॉन वेजिटेरियन है, उसको वो वेजिटेरियन बोलते हैं। तो ये थर्ड कैटेगरी खड़ी कर दी है सिर्फ वो नॉन वेज शब्द न लिख सका इसलिए। तो हमारे पास ऐसा साइंटिफिक प्रूफ ऐसा कुछ है तो बता सके।
अभी अभी कल ही एक डॉक्टर देवसरकर साहब से बात हुई, उन्होंने बताया बॉयल होने में भी कम ज्यादा हो जाए तो पॉइजन हो जाता है।
जी जी।
और डॉक्टर कल्याण जी गंगवाल एक शाकाहार सदाचार के एक प्रमुख कार्यकर्ता है, ये बहुत उच्च कोटि के कार्यकर्ता है। उन्होंने भी अभी अभी एक क्लिप निकाल कर बताया है कि इसमें से कैसे कैसे रोग उत्पन्न होते हैं। वैसा टाइफाइड भी इसमें होता है, दमा की बीमारी भी होती है, अस्थमा की बीमारी भी होती है और ये स्वास्थ्य के लिए बहुत हानिकारक है, ऐसा हमारे डॉक्टर कल्याण जी गंगवाल पूना, इन्होंने भी हमें बताया है।
जी, जब हम सरकार के पास यह बात रखने जा रहे हैं तो हमारे पास ऐसा कोई डेटाबेस तैयार है कि जिसने इतने लोग नॉन वेज थे, एग वगैरह खाते थे, तो एग के हिसाब से इतने लोगों को इतनी इतनी बीमारी हुई है और ये 100% वेजिटेरियन है, इसको ये बीमारी नहीं हुई, ऐसा कोई कंपैरिजन वाला डेटा कुछ है हमारे पास?
हाँ, बताते हैं, हम जाके मिले हैं तो बोले परसेंटेज नॉनवेज वालों का बहुत ज़्यादा है, शाकाहारी का बहुत कम है और पौष्टिक आहार है, ऐसा हमको बताया गया।
ओके। जी
हम विधान भवन में भी जाके आए, विधान भवन में भी एमएलए गीता जी जैन जो भिवंडी भाईंदर से है, उन्होंने भी प्रश्न उठाया और ये बताने के बाद में हमने भी उनसे बहुत चर्चाएं की, लेकिन वे पौष्टिक अन्न है, पौष्टिक अन्न है, तो हमने उनको चर्चा किया।
जी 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 जी
तो पौष्टिक अन्न तो कर धान्य में भी है, दूसरे ड्राई फ्रूट में भी है, फ्रूट में भी है, उसमें भी बहुत बड़ी ताकत है।
जी जी
और हमारा बच्चा शाकाहारी बच्चा और बाजू में मांसाहारी बच्चा, हमारा संस्कार भी बिगड़े, हमारा बच्चा भी मांसाहारी हो सकता है, साथ में ना दे, हमारी ऐसी विनती है।
जी
हमने भी अलग अलग 2-3 प्रकार की डिमांड रखे हैं।
जी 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 जी, बहुत बढ़िया है। और आपके साथ इस मिशन में इसके विरोध करने में कौन कौन जुड़े हुए हैं?
हमारे साथ में वारकरी संगठना भी साथ में है, हमारे व्यापारी महासंघ, हिंगोली जिला व्यापारी महासंघ भी साथ में है, सभी पार्टियां भी सब साथ में है।
जी, ओके। बस सबका साथ लेकर हम भगवान से ही प्रार्थना करते हैं कि ये जो आपकी जो आवेदन है वो सरकार स्वीकार करे और जो मिड डे मील के अंदर जो एग पिरसने वाली जो बात है वो बिल्कुल ही आगे न बढ़े और बच्चों को समथल, स्वस्थ और शाकाहार ही परोसा जाए। इसी प्रार्थना के साथ अगर आपका कोई संदेश अगर देना चाहते हैं तो अभी दे सकते हैं हमारे चैनल में।
मैं सरकार से यही प्रार्थना करूंगा, हमारी संस्कृति, देश की एवं धर्म की संस्कृति बचाने हेतु आप सभी जगह, सार्वजनिक जगहों से अंडा, मांस, जो दारू, ये भी सार्वजनिक जगहों पे नहीं होना चाहिए, ऐसे कानून निकालकर हमारे जनता को, हमारे संस्कृति को बचाए और सभी को अच्छा संदेश दे, ऐसी मैं सभी राजनेताओं से, राजकीय लोगों से प्रार्थना करता हूँ।
जी, बस इस माहौल में हम विचार प्रार्थना करते हैं पूरे भारत में यह बात पहुंचे और कहीं भी अभी ऐसी शुरुआत भी न हो और अगर कहीं भी शुरुआत हो तो वो जल्द से जल्द रुक जाए, ताकि हर एक बच्चा है वह स्वस्थ खाए, वह अच्छा खाए, वो पौष्टिक आहार ले। खूब खूब धन्यवाद जी।
मैं और सभी से आह्वान करना चाहता हूँ, जो जो भी सुनेंगे वो अपने अपने गांव से एक सही की मुहिम मुख्यमंत्री पंतप्रधान जी के नाम से अवश्य भेजे विरोध का।
जी
और वैसे ही ये जिसमें केंद्रीय पंतप्रधान पोषण आहार योजना बोल के भी लिखा है, लेकिन केंद्रीय पोषण आहार में मुझे जो मालूमात मिली है उनके इसमें अंडा नहीं है, लेकिन महाराष्ट्र सरकार ने उसमें अंडा देकर गलत कार्य किया है, ऐसा हमें लगता है।
जी जी
तो वे भी केंद्रीय प्रधानमंत्री अपने मोदी जी को भी ये संदेशा जाए कि उनके नाम से अगर अंडा देते हैं तो एक संदेश देश में गलत जा रहा है, कृपया वे भी इस पर ध्यान देकर यह चीज रुकवाए।
जी जी जी। बस इसी प्रार्थना के साथ, इसी विषय के साथ हम आपकी बात को हमारी तरफ से भी बहुत आगे बढ़ाने के करेंगे। नमस्कार, जय गौ माता।